हिंदूं में प्रशाद का बहुत महत्यों सभी हिंदू मंदिरों प्रशाद मिलता है लेकिन तिरुपती बालाजी के नवैद्यम लड्डू प्रशाद की बात ये अलग है लड्डू बनाने के लिए उससे अपना बेसन बनाया जाएगा तो ये जो आपको इदर मैसर आणाया रखा हूँ असारा ये सब बेसन बिशने के बादद देखेए यहाँ पे लाया जा रहा है जहाँ पर इस बड़े से कंटेनर में इसमें पानी मिक्स किया जाएगा यह देखे, इधर से अपना बेसन आ रहा है और यहां से पानी खौल दिया है, उपर से रोटेट होता रहेगा, पानी इसमें डलता रहेगा और बेसन के साथ, यह बिल्कुल यूनिफोर्म मिक्स होके तयार होगा यहां पे, और अब जो अपना बेसन तयार हुआ है, वो आप बूंदी निकल रही है, और आप कड़ाई का साइज देखे, कितनी बड़ी यह कड़ाई है, और ऐसी केवल एक ही कड़ाई नहीं चल रही है, ऐसी यहां पे तीन कड़ाई चल रही है, यह देखे, इधर दूसरी कड़ाई है, यहां पर भी बूंदी बनाई जा रही है, और कलर देखें कितना प्यारा हम भाल करनाना जाएगा भान चने के देखें दभिल्ट निकैने के बाथ भूंदी हैसे यह पो निया जा रहा है og पानी लिया जा रहा है वह इस बड़े सी मशीन के लिए जा रहे हैं और उस भूंदीर में ऐक बारी में 300 Centre जाती है जो बुंदी अपनी तयार हुई है वह लेकर आई जा रही है लट्डू बनाने के लिए देखें जो गुंदी आई अपनी वह इस बड़े जरकर अदर आली जा रही है और इस बड़े वाले ड्रम को जिसमें चाशनी बन रही है उसके लेकर आया जायेगा हम आपको द आफ अब देकर इसमें इलाईची डाली जा रही है अब इसमें फूरा एक ड्रम ऻ़के काजू डाल दिया गया है अब यह जोगण मशीण के अंदर जहां पर सब कुछ मिछ्रा जाएगा तो देखे जितना भी यह mixture आया है अब हर शेल्स पर इसे फैलाया जा रहा है और फैलाया इसलिए जाता है कि जो गरम है